Hi friends, welcome है हमारे यूट्यूब चैनल्स पर। ये हमारा सेट नंबर फाइव है और आज सॉल्व करेंगे जो एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं पिछली परीक्षाओं में, Nursing Exams में। ठीक है, ये Nursing Exams के सॉल्व क्वेश्चन है, ये सभी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट होंगे। ऑल स्टेट के जितने भी Nursing Exams होते हैं, वो चाहे कोई भी एग्जाम्स हो नर्सिंग का, जैसे कि आप देख सकते हैं ऑल स्टेट के NHM exams, CHO exams के लिए, ANM exams, JNM exams, staff nurse exams के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा एमपीएचडब्ल्यू के एएनएम, स्टाफ नर्स के exam, BFUHS, DSSB के जो Nursing Exams होते हैं, UPNHM, UPCHO, MPCHO, MPNHM, Haryana staff nurse, Punjab, Chandigarh, army nursing, CRPF nursing, AIIMS, PGI, सभी के लिए, सभी परीक्षाओं के लिए ये उपयोगी क्वेश्चन है। ओके, बिहार एएनएम। चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पढ़ें फिर आंसर बताएं। ज़्यादा डिटेल्स में बात नहीं करेंगे, क्वेश्चन टू आंसर बात करेंगे। ज़्यादा डिटेल्स पढ़ना है हमारे दूसरे चैनल पे आप पढ़ सकती हैं, यहाँ पर आपका कोर्स का रिवीजन होगा ज़्यादातर। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, निम्न में से कौन सा हार्मोन केवल प्लेसेंटा में बनता है? Which of the following hormones is produce only in the placenta? According to option आपको राइट आंसर बताना है कौन सा हार्मोन्स है जो केवल प्लेसेंटा में बनता है। क्या होगा राइट आंसर इसका? ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है एच पी एल। कौन सा हार्मोन है? एच पी एल हार्मोन्स है जो केवल प्लेसेंटा में बनता है। दिए गए ऑप्शनों में से आपको ये ध्यान रखना है कि जो ऑप्शन आपको गिवन किए गए इन्हीं में से आपको राइट आंसर बताना होता है। तो प्लेसेंटा में जो हार्मोन्स बनता है दिए गए ऑप्शन में से ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर देख सकते हैं पॉइंट जो लिखे हैं, एच पी एल का पूरा नाम है ह्यूमन प्लेसेंटल लैक्टोजन। क्या है? Human placental lactogen. अब यहाँ पर देख सकते हैं human placental lactogen is a hormone that is released by the placenta during pregnancy. Pregnancy के दौरान यह हार्मोन्स स्रावित होता है। नेक्स्ट एक क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर टू पढ़ें फिर आंसर बताएं। और लास्ट बताया करें आपने कितने क्वेश्चन सही किए, क्योंकि ये सभी क्वेश्चन कराए गए। ठीक है, ज़्यादातर वह दवा जो लैक्टेशन के सप्रेशन हेतु काम में ली जाती है, the drugs which used for the suppression of the lactation, क्या है राइट आंसर इसका? इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन डी है, ऑल ऑफ the above. ठीक है, ये सभी एस्ट्रोजन, प्रोजेस्ट्रॉन, ब्रोमोक्रिप्टाइन, ठीक है, ये सभी ली जाती हैं। ओके, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट एक क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर थ्री पढ़ें फिर आंसर बताएं। फैलोपियन ट्यूब की लंबाई लगभग कितनी होती है? What is the approximate length of the fallopian tube? इसका जो एवरेज आंसर है आपको मोस्ट अप्रोप्रिएट वो बताना है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, ठीक है, एलेवन सेंटीमीटर, ये एवरेज है। ध्यान रखना है आपको दस या ध्यान रखना है आपको दस या ग्यारह के आसपास वाला आंसर सही माना जाएगा, लेकिन यहाँ पर जो मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर है वो है eleven centimetre, option C is the right answer. Next है यहाँ पर क्वेश्चन फोर। क्वेश्चन फोर पे पूछा गया है प्रसव क्रिया की सबसे लंबी तथा महत्वपूर्ण अवस्था कौन सी होती है? What is the longest and most important stage of the labour? Labour की जो सबसे महत्वपूर्ण और सबसे लंबी अवस्था होती है वो कौन सी होती है? या आप यहाँ पर केवल फर्स्ट सेकंड मौजूद है किया गया है, आपको लिखा गया है, आपको ध्यान रखना है प्रथम अवस्था, द्वितीय अवस्था, तृतीय अवस्था, कौन सी अवस्था सबसे लंबी होती है? पहली अवस्था सबसे लंबी होती है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है फर्स्ट स्टेज। ओके, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर फाइव नंबर पढ़ें फिर आंसर बताएं। मासिक धर्म संचालन हेतु सहायक हार्मोन्स कौन सा है? Which hormones is helpful for the menstrual cycle. क्या है राइट आंसर इसका? मासिक धर्म मेंस्ट्रुअल साइकिल के संचालन के लिए जो सहायक हार्मोन्स है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है एल एच एस। क्या है? L H S. Option C इसका राइट आंसर होगा। यहाँ पर देख सकते हैं ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन्स कहा जाता है एल एच एस को। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आपके स्क्रीन पर सिक्स पढ़ें फिर आंसर बताएं। लिखा है ऑस्टियोमलेशिया रोग किसकी कमी के कारण हो जाता है? Osteomalacia disease is caused due to the deficiency of. According to option you have to select the right answer. Option D is the right answer, both A and B. Calcium and phosphorus दोनों होते हैं, ठीक है। तो ओनली वाला ऑप्शन गलत माना जाएगा क्योंकि फास्फोरस भी दिया गया। अगर यहाँ पर केवल कैल्शियम दिया जाता, फास्फोरस ना दिया जाता तो हम ऑप्शन मानते कि हाँ ठीक है कैल्शियम सही है, ठीक है। अगर डी में भी कोई कोई ऑप्शन दिया जाता, मान लो कि क्लोरीन या कुछ भी लिखा होता है आयरन वगैरह, लेकिन यहाँ पर ऑस्टियोमलेशिया रोग की कमी कारण होता है, कैल्शियम के कमी कारण मेनली होता है, ज़्यादा प्रतिनिधित्व जो होता है वो कैल्शियम का होता है, आफ्टर डेट कैल्शियम फास्फोरस होता, लेकिन दोनों दिए गए, ऑप्शन डी इस प्रकार से राइट आंसर है। ओके, नेक्स्ट है क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर question number seven. Question number seven पे पूछा गया निम्न में से ब्लड कैंसर किसे कहा जाता है? Which of the following is called the blood cancer. क्या है राइट आंसर इसका? Option C is the right answer, leukaemia कहा जाता है। मैंने कई बार आपको बताया है ल्यूकीमिया को ब्लड कैंसर कहा जाता है। ब्लड कैंसर ल्यूकीमिया हो कब जाता है? जब बॉडी में क्या होता है, कहीं पर भी किसी भी बॉडी के पार्ट में क्या होता है, डब्ल्यूबीसी की मात्रा अधिक हो जाती है। डब्ल्यूबीसी जो सेल्स होती है ना, इनकी मात्रा क्या होती है, अधिक हो जाती है, अपने आप को मल्टीपल करने लगती है, एक के ऊपर एक के ऊपर, और इनकी क्या होता है, ये एक के ऊपर एक क्या होते हैं, इंटरविंड हो जाती हैं, एक दूसरे पर एक गुच्छा टाइप बना लेते हैं, ठीक है। तभी क्या होता है, ल्यूकीमिया हो जाता है, इसी को ब्लड कैंसर कहते हैं। ऑप्शन सी इस प्रकार राइट आंसर। ओके, नेक्स्ट एक क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर question number eight. Question number eight पढ़ें फिर आंसर बताएं। निम्न में से कौन सा एक रक्तस्राव विकार है? Which of the following is a bleeding disorder. ये सभी क्वेश्चन एग्जाम्स में पूछे गए हैं और सभी अच्छे क्वेश्चन है, ठीक है। रिविजन्स के लिए भी काफ़ी ज़रूरी है आपके। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है हीमोफीलिया, ठीक है। हीमोफीलिया जो है एक प्रकार का अनुवांशिक रोग है और ये रक्तस्राव से संबंधित है। जिन लोगों को हीमोफीलिया डिसीज होता है उनका क्या होता है, ब्लड क्लोट नहीं होता जल्दी से, ठीक है। बहुत कम टाइम, सॉरी बहुत ज़्यादा टाइम लगता है ब्लड क्लोट क्लॉट होने में, मतलब रक्त को जमने में, ठीक है। तो ध्यान रखना है। तो हीमोफीलिया क्या है, एक रक्त संबंधी विकार, रक्त स्राव संबंधी विकार है, ठीक है। मतलब रक्त बहता रहता है, स्राव मतलब होता है बहना, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नाइन, पढ़ें फिर आंसर बताएं। ऑटोक्लेव में तापमान कितना रखा जाता है? What is the temperature maintain in the autoclave.
क्या है राइट आंसर इसका? ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है 121, ठीक है, 121 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर रखा जाता है ऑटोक्लेव में, ठीक है। इसमें क्या होता है, वस्तुओं जो भी चीज़ें होती हैं वस्तुओं ने क्या कहते हैं विसंक्रमित किया जाता है, ओके, डिसइंफेक्टेड किया जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर टेन, क्वेश्चन नंबर टेन पढ़ें फिर आंसर बताएं क्या होगा राइट आंसर इसका। निम्न में से कौन सा एक हैंसन रोग है? Which of the following is Hansen disease? क्या है राइट आंसर इसका? ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है लेप्रोसी, कुष्ठ रोग, ठीक है, हैंसन रोग के नाम से जाना जाता है, ये लेप्रोसी को जाना जाता है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। यहाँ पर देख सकते हैं इसे एच डी रोग भी कहा जाता है, एच डी मतलब होता है हैंसन डिसीज है जो कि। नेक्स्ट है क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर है अलेवन, अलेवन पढ़ें फिर आंसर बताएं। निम्न में से कौन सा एक कृत्रिम गर्भ निरोधक साधन है? Which of the following is an artificial contraceptive device? कौन सा है गर्भ कृत्रिम गर्भ निरोधक साधन है? मादा condom, female condom, copper T, Lippes loop, all of the, ठीक है, ऑल ऑफ दी अबव, ये सभी ऑप्शन डी इस प्रकार से राइट आंसर है। ये कृत्रिम गर्भ निरोधक के साधन है, ठीक है, आर्टिफिशियल, कृत्रिम मतलब होता है आर्टिफिशियल है, नेचुरल नहीं, आर्टिफिशियल है। फीमेल कंडोम, ये कॉपर टी और Lippes loop, okay, option D इस प्रकार से राइट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर है आपके स्क्रीन पर ट्वेल्व, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पढ़ें फिर आंसर बताएं। स्वास्थ्य देखभाल प्रदान की जा सकती है, health care can be provided by, इसका जो राइट आंसर होगा कमेंट करें। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है उपयुक्त सभी। क्या है? उपयुक्त सभी। आंगनवाड़ी केंद्र पर या आंगनवाड़ी सेंटर स्कूल पर गृह मुलाकात, होम विजिट पर स्वास्थ्य देखभाल प्रदान की जा सकती है, ठीक है। देखा होगा आपने कि बहुत से लोग क्या होते हैं घरों में विजिट करते हैं, तो इस प्रकार से होम विजिट में भी स्वास्थ्य देखभाल प्रदान की जाती है। स्कूलों में भी कई कार्य होते हैं, आंगनवाड़ी सेंटर में भी मोस्टली बहुत सारे काम होते हैं स्वास्थ्य से रिलेटेड, हेल्थ से रिलेटेड। इस प्रकार से ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन थर्टीन, क्वेश्चन नंबर थर्टीन पढ़ें फिर आंसर बताएं। पूछा गया क्वेश्चन है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है ये, एग्जाम्स में दो तीन बार रिपीट किया गया है। किस स्वास्थ्य कार्यकर्ता का चयन आईसीडीएस योजना के अंतर्गत किया जाता है? Which health worker is selected under the ICDS scheme? आपको बताना है क्या होगा राइट आंसर इसका। किस स्वास्थ्य कार्यकर्ता का जो चयन किया जाता है वो आईसीडीएस के अंतर्गत किया जाता है। जो भी राइट आंसर है बता सकते हैं। इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी होगा। क्या ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है? आंगनवाड़ी वर्कर, ठीक है। आंगनवाड़ी कार्यकर्ता का जो चयन होता है ये आईसीडीएस के अंतर्गत किया जाता है। इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट सर्विस इसका पूरा नाम होता है, ठीक है। इसकी स्थापना कब हुई थी ये ध्यान रखो, ईयर 1975 में हुई थी। कब? 1975 में।
आईसीडीएस कब इस्टेब्लिश किया गया था? 1975 में इस्टेब्लिश किया गया था। अगर आंगनवाड़ी का भी कोई अगर ईयर पूछे तब भी आप यही बताएंगे ईयर 1975, ठीक है, आंगनवाड़ी का और आईसीडीएस का, क्योंकि आईसीडीएस एक बड़ी संस्था है जिस जो क्या करती है, एक सब सेंटर के रूप में ये आंगनवाड़ी को स्थापित किया उसने, ठीक है। इन्हीं में जो आईसीडीएस की जो सर्विस होती है ना वो आंगनवाड़ी में प्रोवाइड की जाती है आंगनवाड़ी के द्वारा। ऑप्शन डी इस प्रकार से राइट आंसर है। 1975 में इसकी स्थापना हुई थी। पूछा गया एग्जाम्स में क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 14 पढ़ें फिर आंसर बताएं। एक आंगनवाड़ी कार्यकर्ता कितनी जनसंख्या को कवर करती है? How much population does one anganwadi worker cover? क्या है राइट आंसर इसका? ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है, 1000 पॉपुलेशन को कवर करती है। कार्य किसके अंतर्गत करती है? आईसीडीएस के अंतर्गत करती है। पूरा नाम क्या होता है? Integrated integrated child development services का पूरा नाम होता है। स्थापना कब हुई थी? 1975 में हुई थी, सॉरी उन्नीस नाइनटीन सेवेंटी फाइव में एस्टेब्लिश एस्टेब्लिश किया गया था। ओके, नेक्स्ट है question 15 number, question number 15 पढ़ें फिर आंसर बताएं क्या होगा राइट आंसर इसका। ये लिखा है मॉन्टॉक्स टेस्ट से किस बीमारी की डायग्नोसिस की जाती है? Which disease is diagnosed by the Mantoux test? क्या है राइट आंसर इसका? अकॉर्डिंग टू ऑप्शन आपको जो भी राइट आंसर लग रहा हो वो बताना है। मंटॉक्स टेस्ट से किस बीमारी का डायग्नोसिस किया जाता है? इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन डी है, ट्यूबरकुलोसिस का किया जाता है। किसका? ट्यूबरकुलोसिस का। कल जब डिटेल्स वीडियो बताया बताया था मैंने, बनाया था और दूसरे चैनल्स पर, तो उसमें बहुत से स्टूडेंट ने पूछा था कि सर मंटॉक्स टेस्ट से जो टीबी का जांच किया जाता है, टीबी का डायग्नोसिस किया जाता है, तो स्पुटम टेस्ट क्यों इसमें किया जा रहा है? तो उसका मतलब ये था जो मंटॉक्स टेस्ट होता है ना, ये क्या करता है, शुरुआती ये जो ट्यूबरकुलोसिस होता है इसके बारे में बताता है, डिटेक्ट करता है कि हाँ आपको ट्यूबरकुलोसिस है या नहीं, ठीक है। लेकिन जो ट्यूबरकुलोसिस आपको रियल में मतलब हंड्रेड परसेंट है या नहीं, इसका रिजल्ट कौन देता, इसके लिए एक्सरे किया जाता है। क्या किया जाता है? एक्सरे किया जाता है। और सबसे ज़्यादा प्रचलन में रहता है स्पुटम टेस्ट किया जाता है। स्पुटम टेस्ट से क्या होता है, पता चल जाता है हंड्रेड परसेंट आप पॉजिटिव हो या निगेटिव, ठीक है। इससे मतलब ये आपको है ट्यूबरकुलोसिस या नहीं है, ठीक है। तो इसके लिए दो टेस्ट परफॉर्म किए जाती हैं, एक है स्पुटम, ये है एक स्पुटम, एक होता है एक्सरे। ये किए जाते हैं कन्फर्मेशन के लिए, ठीक है, कन्फर्म करने के लिए। और मंटॉक्स टेस्ट से तो टीबी ट्यूबरकुलोसिस का जांच किया जाता है। जब भी इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा जाए, जैसा कि मैंने लिया, ठीक है, जब भी पूछा जाता है तो इसी प्रकार से पूछा जाता है, तब आपका आंसर ट्यूबरकुलोसिस होगा और टीबी का जांच किया जाता है, मतलब मंटॉक्स टेस्ट से। लेकिन जब आपसे कन्फर्मेशन पूछा जाए कि कन्फर्मेटरी के लिए कौन सा किया जाता है, तब किया जाता है एक्सरे किया जाता है और स्पुटम टेस्ट किया जाता है, ठीक है। तो ध्यान रखना है दोनों टेस्ट कन्फर्मेशन के लिए किया जाता है कि हाँ आप पॉजिटिव हैं या निगेटिव। जैसे कि मैंने एक बार आपको बताया था एच I V AIDS के बारे में, ठीक है। जब मैंने पूछा था कि एलिसा का, जो एलिसा होता है, एलिसा से क्या होता है कि जैसे कि एड्स की जांच की जाती, क्या एड्स की जांच की जाती। अगर किसी व्यक्ति को हंड्रेड परसेंट एड्स है या नहीं है, उसका आगे का जो प्रोसेसिंग होगा, आगे का जो ट्रीटमेंट होगा कैसे किया जाएगा, ठीक है। तो एलिसा से तो ये इनिशियल वाले चीज़ें पता चलती हैं हाँ आपको एड्स है या नहीं है, ठीक है। इसका जो कन्फर्म कन्फर्मेशन किया जाता है ना, तो वो वेस्टर्न ब्लास्ट टेस्ट से किया जाता है। किससे? वेस्टर्न ब्लॉट टेस्ट से किया जाता है। कई बार बताया भी आपको।
तो उसी प्रकार से इस डिसीज में ऐसा किया जाता है। यहाँ पर देख सकते हैं ये लिखा है Mantoux test is skin test that used to detect infection mycobacterium tuberculosis. ये क्या करता है, जो मंटॉक्स टेस्ट होता है ये डिटेक्ट करता है जो टीबी के लिए जिम्मेदार बैक्टीरिया होता है जिसका नाम होता है माइकोबैक्टीरियम, ठीक है, इसका डिटेक्शन करता है। और ये हंड्रेड परसेंट पॉजिटिव है या निगेटिव, इसका जो कन्फर्मेशन करता है स्पुटम टेस्ट करता है या एक्सरे किया जाता है। ओके, नेक्स्ट है क्वेश्चन सिक्सटीन, पढ़ें फिर आंसर बताएं क्या होगा राइट आंसर इसका। ये लिखा है इंट्रामस्कुलर, यहाँ पर पूछा गया है इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन कितने डिग्री के कोण पर लगाया जाता है। At what angle is the intramuscular injection made या अप्लाई किया जाता है, कितने डिग्री पे कोण पर लगाया जाता है। इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी होगा, क्या 90 डिग्री के एंगल पर लगाया जाता है, ठीक है, 90 डिग्री के एंगल पर। 90 डिग्री एंगल, जैसे कि मान लो आपका ये हैंड है, ठीक है, ये आपका हैंड है, तो इसमें ये ऐसे लगाया जाएगा, ठीक है, सीधा सीधा, इसको 98 डिग्री कहा जाता है इसको। ये जो एंगल बनता है ना इधर नाम पे बनेगा। अगर आप इधर देखें, जैसे मान लो कि ये हाथ है, अगर आप इधर एंगल बनाएंगे तो इधर 90 बन जाएगा। ये 90 एंगल इधर भी हो सकता है और इधर भी हो सकता है, बशर्ते आपको ध्यान रखना है। जैसे कि एक सीधी लाइन होती है, ये मान लो आपका हैंड है, ये सीधी लाइन है, तो यहाँ पर अगर कोई आपसे पूछे कि यहाँ पर एंगल कितने का, तब ये वाला 180 का होगा, कितने का, 180 का होगा। अगर बीच से कोई लाइन खींच दे ये वाला इस तरह, तब ये नब्बे नब्बे के हो जाते हैं, कितने कितने के, नब्बे नब्बे के। और जो मैथ पढ़ेंगे आप तो अगर क्वाड्रेंट देखेंगे तो ये क्या होता है, 360 का होता, 360 का होता, ठीक है। ये 90 होता, 90 ये होता, 90 ये होता, 90 ये होता, ये नौ चौके छत्तीस, ठीक है, नाइन फोर जा थर्टी, थर्टी फोर, थर्टी सिक्स आता है, इसका मतलब 360 का होता पूरा क्वाड्रेंट ये, ठीक है। इसे क्वाड्रेंट बोला जाता है, हिंदी में चतुर्थांश कहा जाता है। ओके, तो ध्यान रखना है आपको। तो इसी प्रकार से यहाँ पर जैसे कि इंजेक्शन ऐसे ये इंजेक्ट किया जा रहा है, ये इंजेक्शन है इंट्रामस्कुलर लगाया जा रहा है, तो ये 90 डिग्री पे लगाया जाएगा। ओके, ऑप्शन डी इस प्रकार से राइट आंसर है। नेक्स्ट एक क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर 17 पढ़ें फिर आंसर बताएं। क्वेश्चन नंबर 17 में पूछा गया गर्भावस्था को बनाए रखने के लिए उत्तरदायी हार्मोन्स कौन सा है, which hormones is responsible for the maintaining the pregnancy. Question ये आपके रिवीजन्स के लिए इसलिए लाया हूँ ताकि आप भूल ना जाए, ठीक है, और काफ़ी अच्छे भी क्वेश्चन होते हैं ये। गर्भावस्था को बनाए रखने के लिए उत्तरदायी हार्मोन्स कौन सा है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है, प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन्स है। कौन सा, प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन्स, ये मेंटेन रखता है प्रेगनेंसी को। ओके, ऑप्शन सी राइट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 18। क्वेश्चन नंबर 18 पे पूछा गया है गर्भावस्था के दौरान महिला के वजन में औसत वृद्धि कितनी होती है, what is the average weight gain of a women during pregnancy. क्या है राइट आंसर इसका, मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर आपको बताना है। गर्भावस्था के दौरान महिला के वजन में औसत वृद्धि जो होती है वो होती है ऑप्शन बी पर मेंशन है एलेवन के जी, ग्यारह किलो होती है। कितनी, एलेवन के जी। तो आपको ध्यान रखना है ये ग्यारह किलो होती है एलेवन के जी, ठीक है।
अगर बाय द वे आपसे रेंज में पूछा जाए तो ग्यारह से बारह के जी आता है, ठीक है। कभी कभी तेरह भी दिया जाता है, तो आपको ध्यान रखना ग्यारह से तेरह के बीच वाला आंसर सही माना जाएगा, बाकी दिए गए ऑप्शन गलत होते हैं। तो ज़्यादातर यही लेकर पूछा जाता है ग्यारह के जी वाला, ग्यारह या बारह के जी। तो आपको जो एवरेज वाले की बात करें, एवरेज आंसर यही पर मेंशन है, ये इलेवन के जी होता है। गर्भावस्था के दौरान जो महिला के वजन में औसत वृद्धि होती है ना, एवरेज वेट गेन करता है, वो इलेवन, इलेवन के जी ही करता है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। चैनल पे नए सब्सक्राइब करना, लाइक करना, हो सके तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ताकि उन्हें भी ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो मिल सके, ठीक है। और डेली आप अपडेट रहें यहाँ पर, और पेड की क्लास भी लगेगी यहाँ पर कल से, ठीक है। डेली आपको यहाँ पर दो वीडियो मिलेंगे, एक नर्सिंग से मिलेगा, एक पेड के एग्जाम्स के लिए मिलेगा, जो आपके एग्जाम्स में आपको सफलता दिला सकता है, ठीक है। टाइम नहीं मिला मुझे पेड का क्लास लेने के लिए, लेकिन अब डेली पेड की क्लास भी होगी जिसमें आप हिंदी, इंग्लिश, रीजनिंग, मैथ सारे क्वेश्चन मैं आप पढ़ाऊँगा, ठीक है। आपको हर एक चीज़ पढ़ाऊँगा, ठीक है, ताकि आपका जो नर्सिंग एग्जाम्स है या पेट एग्जाम्स है वो सारा ईजिली निकल जाएगा। और जो भी एग्जाम्स हैं, जैसे कि जिस स्टेट में क्या है, जीके, जीएस, कंप्यूटर, ये सारी चीज़ें आती हैं, उनका भी यहाँ से कवर हो जाएगा, ओके। खास कर ये आप लोगों को टारगेट किया जाएगा नर्सिंग एग्जाम्स को, ओके। उम्मीद करता हूँ समझ गए होंगे सारी बातें। चलते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में जल्दी। Thanks for watching friend, thank you, bye bye, take care.